Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu Hadis का session शुरू करते हैं इंशाला पहले में हमने देखा था 15 hadis तक किया था आज हम 15 onwards करते हैं 16 to 20 करेंगे इंशाला short short hadis हैं देख रहे हैं और आज का मोजू है कुछ चीजे मैं आपो title बता दूँ अल्ला के रास्ते में निकलना और दूसरी चीज़ हम देखते हैं इल्म को पहलाना और खुरान पढ़ना और पढ़ना और खुरान को खुशलाहनी से पढ़ना शुरू करते हैं नबियना मुहमद अब जब हम दुरूत का शुरू कर रहे हैं तो आप सब भी छोटा सा दुरूत पढ़ ले या लॉंगर दूरूद पर सकते हैं आप जैसे आपके लिए बैतर है या दूरूद इबराहिम भी आप पर सकते हैं और जिसके साथ भलाई का इरादा करता है तो उसे दीन की समझ अता करता है यहां पर देखते हैं कि अल्ला स्भाना ला किसी के साथ भलाई का इरादा करते हैं तो वो दीन की समझ देते हैं अन्माविया यकूलु काल रसूल लाही सले लाही लिए लिए लाही भी ही खायरन युफ़क्यु फिद्दीन तो अगर आप दीन पे चल रहे हैं आप एहकामात पे चल रहे हैं और स्पेशली यहां पर यह होता कि जो औरतें दर्स से जुर जाते दर्स में जाते आते उनको मोटिवेट ने करते लोग वो कहते हाँ आप तो तुम दर्स अटेंड करने लगे तुम दुनियादारी छोड़ दिये दुनियादारी अपनी जगा है लेकिन एक साले सोबत के लिए हम चाते के हम अच्छी सोबत में उठे बैटे और कुछ सीखे मकसद यह रहता कि सुब इखटे होके कोई अच्छी दीन खुरान और सुनत की बात सिखे तो इसमें यह कितनी मोटिवेशन देखे माई यूरीद अल्लाहु भी ही खायरन यूफग्यू फी दीन तो यहां पर अल्ला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है तो उसे दीन की समझ अता फर्माता है चाहे आप तालिब इल्म हो या चाहे आप टीचर हो लेकिन दीन की समझ बहुत बड़ी चीज़ है यह और यह इतनी प्रेशियस चीज़ है इसको होल करना चाहिए इसको अवेल करना चाहिए और कोशिश करना चाहिए ऐसे महफिलों के साथ जुड़ जाए और लोगों को भी इसके तरफ जाने का रगबत दे ना के रोके से अल्ला के रास्ते में निकलना जब अल्ला के रास्ते में निकलने की बात मबहुरी यहां पर हम देखते हैं कि अबास बिन राफे रिवायत करते हैं कि मैं जमा के लिए जा रहा था कि अब्बास अब्दुर्रह्मान बिन जाबिर ने मुझे बुलाया तो इन्होंने कहा कि मैंने रसूल अल्लाव सल्लाव को फर्माते सुना जिसके खदम अल्ला की राह में हुबार उलाद हो अल्ला इसी आग पर हराम कर देता है मतलब जब आप अल्ला के रास्ते में निकाल रही है और आप की जो पैर है उस पर डस्ट लग गई तो उनके लिए दोजख की आग हराम है मैं आपको फिर भी हदीस के अल्फास सुनाती हूँ समयतु मतलब सुना रसूल अल्लाव सल्लाव सल्लम यकूल तो वो क्या फर्मा रहे थे मानि गबार गरबत गबार जो बोलते हैं वोई है गबरा और खदम हूँ खदम जो हम कहते हैं वोई खदम फी सबीलिल्लाही अल्ला के रास्ते में हर्रम हूलाह अलना उनके लिए हराम है आग तो यहां पर अगर हम देखें हदीश को डीपर मीनिंग में अगर समझें पहले तो लिटरल वे में हम समझेंगे ठीक है जैसे हम अल्ला के रास्ते में निकले और उस पे अपने शूस पे या सौक्स पे डस्ट आ गई या अपने फीट पे डस्ट आ गई तो वो क्या हुए हुबार हो गई और वो अल्ला ताला यहां फर्मा रहे हर्म अल्लाह अलनार आग से पचा दिंगे लेकिन कुछ लोग यह अधीश पे अमल करने के लिए थोड़ा दूर कार पाक करके वो अगर डस्टी मतलब डस्टी इंसेंस है जैसा कि समर का टाइम रहता न जब आप वाक करो तो आपको महसूस होता कि डस्ट ओडी इवन डेजर्ट एरिया में लेकिन विंटर में ऐसा नहीं होता इवन फॉल में भी ऐसा नहीं होता लेकिन जो प्रॉपर समर में आप ये चीज़ महसूस कर सकते हैं फिर नेक्स्ट हदीस देखते हैं इल्म को पहलाना इल्म को पहलाने के विए बहुत ज़्यादा फजीलत है अब्दुल्ला बिन अमर रदियालानहू अन्हुमा से रिवायत है कि नबी अकर्म स्लिल्ला लिस्लम ने फर्माया मेरी तरफ से लोगों को एहकाम दीजिये पहुँचा दो कि अगर के एक आयत ही क्यों ना हो वो आगे पहुँचा दे लेकिन इसमें कोई चेंज ना करे अगर कोई भी इसमें जान बूच के अगर जूट बोले तो इसे चाहे के वो अपना ठीकाना आग में बना ले जैसे ही हदीश सुने जैसे ही कुरान की आयत है एक्जाक्ली वैसी बताना है अगर समझे के आप उसके अलफाज भूल गए तो आप बता सकते के नई मुझे लगता कि इसका मफूम यह है ठीक है होता भी इनसान है भूल गए लेकिन आप उसका ओवराल समरी बयान कर सकते मुझे एक्जाक्ली वर्ड्स याद नहीं है हदीश के लेकिन उसकी समरी यह है कि यह यह ऐसी बात है तो दैट्स ओके लेकिन यहाँ पर में चीज़ क्या है ऐसा नहीं है कि आप सुन रहे हैं और आप कहरें कि नई आई थिंक यह चीज़ हदीश में है अगर जब तक आप शोर नहीं है तो आप मत कहिए कि यह हदीश में है यहाँ पर अन अब्दुल्ला बिन अमर अन नभी चीज़ चीज़ नहीं हो पहुँचा दो अगर कोई कजीश चूट बोलेंगे मतलब यह कह रहें कि अच्छा यह शायद यह हदीश में है वो है यह हदीश में बोच सारे हम ट्रेडिशन फॉलो करते है वो हदीश से, खुरान से, सुनत से थाबित नहीं रहता तो आप कह सकते हैं कि नहीं हम ट्रेडिशन फॉलो कर रहें बाप दादा जो हमारे बताए हम उसी को फॉलो कर रहें लेकिन हमको नहीं मालूम खुरान या सुन्नत में है या नहीं आप बिल्कुल ख्लियर कट बात करिए इतनी अम्बिक्विटी या ऐसी उल्चेवी बात मत करिए क्योंकि यहां पर हदीष के अलफाज इसलिए मैं आपको बेयान करती हूँ ताकि आप वो चीज से हमारे अंदर एक फियर होता बत्तकुल्लाहा और यहां पर क्या फर्मारें कजबा अलय्या मुतामिदन फल्यतबवा मकदहू मिनननार उसका क्या है ठीकाना वो है नार तो हम नहीं चाहते कि हम कोई जूट बांदे जो खुरान में नहीं है सुन्नत में नहीं है लेकिन पहली पॉजिटिव चीज क्या है अगर आप एक आयत क्यों नहूंँ आप देखिए हदीष के अलफास या ais एक आयत क्यों आप आगे पहुचा दे अब देखिए सुरे फातिया हम सब जानते ना सात आयत है पुर अच्छी तरह हमारे बच्चे जानते छोटे छोटे बेबी जानते तो क्या है बल्लीगो आई एक आयत क्यों नहूंँ आ यस्टेडे से बहतर होना चाहिए कल से इसलिए मैं यस्टेडे यूज़ कर रही हूं कल हम जो है ना आने वाले कल को भी यूज़ करते हैं और पिछले वाला जो प्रिवियस डे है उसके लिए भी तो what I was saying कि हमारा जो यस्टेडे जो कल का दिन गुज़र गया वो आज का दिन उससे बहतर होना चाहिए दीन तालोक से जिसा कि आप इल्म हासिल करें आप more and more इल्म हासिल करना और क्यों हासिल करना पहले आप ख度 عمل करने के लिए और बाद में दूसरों की पात है तो आप जब आल्म हासिल करते जाते आपके अंदर व dou होता और वो आप अमल करते और अल्ला से दुआ करना कि अल्ला मुझे तौफीग दे कि मैं दीन पे रहूं और साबित खत्म रहूं इस्तिखामत दे और मरते दम तक मैं इस पे रहूं तो बल्लिग वन्नी वलो आया तो करना है लेकिन छूट वमन का जबाने करना है कोई चीज अगर नहीं मालूम नाद्री मुझे नहीं मालूम है I don't know मुझे नहीं पता इसमें कोई शर्मिन्दगी की बात नहीं है और कभी जो है ना कोई दीनी तालुक से भी कोई सवाल किया जाता जिससे सवाल किया जाता उनको जवाब देना चाहिए जिसे सहाबा इक्राम क्या करत तो आप सहाबा का कितना अच्छा तरीखा होता हूँ कहते कि आप बहतर जानते आप अल्ला के रसूल सले लाले सलम हैं तो आपको एक मरतबा दिया गया था ना आप प्राफिट थे एक रसूल थे तो वैसे ही अगर कोई तालेबे इल्म है और हम सब तालेबे इल्म हैं हम सब सीख रहे हैं और मरते दम तक हम सीखना हमारा काम है कोई अगर बात टीचर से पूछ रहे हैं तो उसका काम है कि टीचर जवाब दे जहां पर भी जो भी कंसर्न जहां पर भी हम जा रहें इकटे हो रहें अगर वो टीचर अजासद दे कि ने कोई और इसको आंसर कर सकते तो वो कर सकते ये भी क्या है दीन का हक है ना कि हर कोई अपना वो question आंसर करना शुरू कर दे ये भी क्या है तो ये बात का हम थोड़ा सा इल्म हासिल कर रहे हैं तो हम इसके साथ हिक्मत के साथ सही उसका अमल भी होना चाहिए गुरान पढ़ना और पढ़ना अब इसके तालुक से देखते हैं उस्मान रदियाला नहों फर्माते हैं रिवायत करते हैं आप सलिए लाल इसलम ने फर्माया तुम में से सबसे बहतरीन वो शक्स है जो कुरान सीखे और सिखाए बहतरीन शक्स है जो सीखे और सिखाए अन उस्मान रदियाला नहों से रिवायत है कौन है खैरुकुम मन ताल्लमा ताल्लमा इल्म से तालीम जो हम कहते हैं अच्छे तालीम क्यों कहते हैं इल्म एक है तालीम, तालीम क्या है, आहिस्ता आहिस्ता कोई चीज सिखना, अब आप बोलते के ये फला इनसान तालीम हासिल कर रहा है, तालीम हासिल कर रहा है, मतलब आहिस्ता आहिस्ता है, वो इल्म हासिल कर रहा है, अब ये तो नहीं हो सकता, ओवरनाइट में आप सारी ख वोग चाहते के खुरान सीखे, हदीस सीखे, लेकिन वो चाहते विदिन नो टाइम, एक लेक्चर सुनके, या एक किताब पढ़के, वो समझते के वो उलमा बन जाएंगे, नहीं, हमारे जो उलमा हैं, कई साल लगा दिये, पुरी जिन्दगी लगा दिये, कई तो ऐसा हुआ क उनकी जिन्दगी आखरी मॉमेंट तक सिर्फ पढ़ने पढ़ने में थे, सबसे पहले तो हमारे रोल मॉडल, रसूल लगा, पर सहाबा एक राम है, ताबीन है, उसके बाद, जितने आइमा एक राम आएं, आज तक भी, जो इलम हासिल करने वाले है, वो सिर्फ और सिर्फ पुरी लाइफ डेडिकेट कर दिये, तो अल्लम तौ अल्लम तालीम मतलब आहिस्ता आहिस्ता इल्म हासिल करना, खईरुकुम् मन ताल्लम अल्कुरान, जो तालीम हासिल करें, वो इसका इल्म, तो वो क्या है, याम बता रहीं, तुम में से सबसे बहतरीन वो शक्स है, जो कुरान सीखे और सिखाए, एक तो तालीम है, और एक इल्म है, आप दो चीज़े आप देखे हैं हदीस में, एक तालीम बता रहें और एक एक इल्म, तालीम कैसा हासिल कहते हैं, मैं समझें कि मैं तालीम हैं, तो मैं तालीम सीख रहे हूं, फिर सीख लिए बासे कुरान अल्लम हूँ, फिर आप क्या करें, इल्म आगे पहुचा रहें, आप आज आलिम आप दूसरों को सिखा रहें, तो two things here, एक तालीम है, एक अल्लम हूँ है, तो पहले तालीम हासिल करेंगे, फिर उल्मा की तरह पिर आगे उसको पहुचाएंगे, तो ताल्लम आल्लम हूँ, है तो सेट रूट वर्ड, लेकिन उसका जब फॉर्मेशन चेंज हो जाता, उसके माइने भी चेंज हो जाते हैं, जो ग्रैमर अच्छी तरह डेप्ट में जाते हैं, वो ये मेरी बात समझ रहे होंगे, लेकिन हम ये हदीस से हम क्या सीखें, के वो खायर बोल रहे हैं, खायरू कुम, मन ताल्लम अल्ल कौरान वा अल्लम हूँ, कौन बहतरीन हैं, और यहां पर स्पेसिफिकली कौरान की बात होगे, जो कौरान सीखे भी और सिखाए भी, तो हम सब पहली तो बात हम मरते दम तक तालेबे हैं, तो हमारे लिए क्या है, इल्म हासिल करना फरीजा है, जब इल्म जैसे जैसे ग्रैजूली हासिल कर रहे हैं, उसको फैलाना भी है, अच्छा कौन सी चीज है, जो खरच करने से बढ़ती जाते हैं, इल्म, अब जिससे सदखा माल को कम ने करता, माल को ज़्यादा बढ़ा देता, सदखा भी क्या है, आप स लिल्ला ही, तो क्या हो रहा, इतना अल्ला तल्ला बोल रहे हैं, मैं इतना बढ़ा चड़ा के देख दूँगा, सूरे बखरा में फरमाते हैं, साथ सो गुना, साथ सो गुना से ज़्यादा बढ़ा के दूँगा, तो वैसे ही, इल्म, जैसे जैसे आप खरच करते जा रहे ह अब आप तालीम हासिल कर रहे हैं और आप वो किसी और को फेला रहें ने तालीम का भी क्या है अब आप समझोगे एक कोई बाटल है ऊसमें आप पानी फिल कर दिए अब आप और पानी डालो पानी नीचे गिरने लगता तो वैसे ही इलम आप हासिल कर रहे ہیں साथ में उसको जब पहलाएंगे लेकिन एक बात इसकी शर्ट जरूर है कि इल्म में आपके बुखतगी रहना रासिखीना फिल इल्म रासिखीना फिल इल्म सुरह आल इमरान में हम स्टार्टिंग आयतों में देखते कि फर्मली रूटेड इल्म बिल्कुल पुखता सही इल्म खुरान और सुन्त का सही इल्म होना चाहिए तब ही आप आगे पहुचा सकते आप शेकीन होना चाहिए आई थिंग मैं समझती हूँ ऐसा नहीं आप फॉर शोर होना चाहिए यह आयत है खुरान की यह अधीस है ये बुखारी की हदीस है, ये मुस्लिम की हदीस है, ये तिर्मिजी की है, और इसकी ये तफसीर है, अगर आप शोर नहीं हैं, तो उसके बेतर है, आप खामुश रहें, अब आगे देखते हैं कि कुरान को खुशलहनी से पढ़ना, अब यहां पर अबुहरेरा रिवायत करते हैं, रसुल लास लासलम ने फरमाया, जो शक्स खुशलहनी से खुरान ना पढ़े, वो हम में से नहीं, अगर आप खुशी से ने पढ़ने, कभी लोग एंफोर्स करने के वज़े से खुरान पढ़ते, मुझे मेरे पेरेंट्स ने का कि आज मुझे एक रुकू पढ़ना है या आज मुझे निस्फ पढ़ना है, तो आप सिर्फ और सिर्फ पेरेंट्स को खुश करने हैं, और सौरी तू से कि कुछ लोग शादी के बाद सिर्फ हस्बेंट को खुश करने के लिए खुरान पढ़ते हैं, नहीं, अल्ला को खुश करने के लिए पढ़ते हैं, हस्बें हो, अल्ला के लिए करना है, उसके बाद जो रसूल सललाल लाइसलम फर्माएं वो इत्वा करना है, ना कि इनसानों के लिए, इनसान तो एक रास्ता बताते, लेकिन आप वो रास्ता क्यों फॉलो करना है, आप जाब करते हैं, आप और सिर्फ अल्ला के लिए करिए, लाइसा मिनन मा लम, यतवगना बिल्कुरान, तो जो शक्स, जो खुशलहनी से खुरान ना पड़े, वो हम में से नहीं है, लम, नहीं है, लाबी ने करें, लम, बुलते हैं नेवर वैसी वाली बात है, कि नई, होई हर्गिज ने हो सकता, वैसी बात है, और हम खुशी से पढ़ना हैं खुरान, रोते रोते ने पढ़ना है, अच्छा मुझे तो अब ये दिखाना, और दिखावे के लिए पढना ही नहीं है, रियाकारी के लिए, जो भी हम पढ़ रहें, सीक रहें, सिर्फोड़ और सिर्फ, अन्ला अँद आला के लिए हो खुरान, पढ़ना पढ़ने का इतना जादा क्यों है, हम बच्पन से हर कोई। कुछ नुकसान पहुंचाना चारा, दोजख का, तो वो रोग देंगे, बोलेंगे, कि नहीं, ये तो खुरान पढ़ते थे, ये जागते थे, खुरान पढ़ते थे, तो खुरान आप वाखिरत में, ये जुजदान में रखे, उपर रख दे रहें, खुरान ये फैदे में नहीं है, कोई फैदा नहीं है, आज कल तो आई पैड, फोन, लैपटॉप, एवरिवेर इस खुरान, खुरान in every hand, in every home बोलते हैं, तो खुरान तो हर जगा है, हमारी नजरी है, जो नहीं पढ़ रही, अच्छा फिर 8-10 दिन हम एक्जेम्ट हो जाते है मुझे खुरान पढ़ना नहीं है, तो आप सुन तो सकते हैं, अच्छे खारी की आवाज में सुनिये, आप सीख सकते हैं, कैसे इनके मकारिज निकल रहे, कैसे खुरान की अदाईगी हो रही, और हदीसें सुन सकते हैं, आप खुरान की तफसीर सुन सकते हैं, सिर्फ आप teacher है आप जैसा memorize करें तब भी आपको तो memorize करना है आप तो हिफ्ज करना है तो यहाँ पर खुशी से अल्ला के लिए उसके बाद इत्वाय रसूल करने के लिए आज जो हम हदीसें देखें फिर से मैं पहले तो यह कुरान की खुशलाहनी से यह लास्ट वाली हम देखें और उस से पहले क्या देखें कुरान पढ़ना और पढ़ना यह बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं मालुम है करे देजेंगे और पिर हमिवह आजाएथ दहे थे जिसमें मनिः ख्रःबत जसके खदम हो जिसके खदम पे धूल जम गई फी सबीलिल्णयव आंहित tractor के जा रहें मतलब अला के रास्ते में इतना निकल रहें कि आपके फैरों पे धूल आगए तो एवन यून विन यून विन आप गारी में भी जा रहें तब भी आपके क्या होता धूल मिटी लेकिन लिट्रल सेथ में हम लेंगे कि आपके ख़दमों में क्यों कि अलपास कहा है खदम हूँ फी सबीलिल्लाई आपके खदमों और क्या है मानि घौरबत हर्रम हूलाह अलनाद हराम है दोजख की आग और फिर हमने और ये भी देखा था कि दीन की समझ यहां पर क्या बताए मैं यूरीदू लाह भी ख़ायरन यूफ़गे हु फिद्दीन जब अल्ला सुभाना ला किसी के साथ भलाई करना चाते तो क्या करते दीन का इल्म देते यूफ़गे हु फिद्दीन फिख ये तो डीपर और नॉलेज की बात है तो अगर आप दीन सीख रहें या सिखा रहें या आप दर्सों में जा रहें या कुरान के लेक्चर्ज यूट्यूब पर सुन रहें या फेस्बुक पर सुन रहें या आपके लिए good news है लेकिन आप इल्म इसलिए मत सीखिये कि किसी को belittle करने के लिए किसी को नीचा दिखाने के लिए No, never ever इल्म हम अपने लिए सिक रहें फिर उसके बाद as a parent हम अपने बच्चों को अच्छा इल्म दे क्योंकि हम जब मर जाएंगे हमारी ओलाद ही सवाब जा रही है one of the सवाब जा रही है अरी ओलाद हाथ उठा के दुआ करने वाली हो ऐसा ना हो कि हम यहाँ दुन्या से चले जा रही है और ओलाद को ये भी ने मालुम है कि अच्छा नमाज जनाज़ा कैसा पढ़ना उसको ये भी ने मालुम है कि दुआ कैसा करना parents भी ऐसा नहीं क्योंकि वो सवाबे जारी अपन्या और हम जितने भी स्टूडेंट्स को पढ़ा रहें लेकिन एक चीज़ जरूर याद रखी सही इल्म देना है सही जमजम पानी पीने से क्या होता फैदा होता अगर आप उसमें चंद खदरे जहर के डाल दिये तो वैसे ही इल्म सही इल्म देना है जैसा जमजम वाटर है ना के उसमें गलत बीदाद शिर क्यों दाल देना क्यों क्योंके सिर्फ और सिर्फ ब्यूटिफाई करने के लिए ये दिन को जो दिन की समझ है ये बहुत ज़ादा इमपॉर्टन्ट है कुरान और सुन्नत और सही कुरान और सुन्नत का इल्म होना चाहिए गलत चीजें अगर आप सिख के जाएंगे अब यहां पर दुनिया में देखी कोई भी आप डिगरी लेना चाहते आप कोई भी स्कूल से ले लेते नहीं आप पर्टिकलर ली वो यूनिवरसिटी में वो ही पर्टिकलर यूनिवरसिटी में एन्रोल होना चाहते और उसके लिए वो पर्टिकलर ग्रेड वो पर्टिकलर स्कूर लेके आते आप क्यों क्योंकि आप एलिजबल हो तो जन्नत ऐसी मिल जाएंगे बगर अगर गलत इल्म हासिल करके गलत वो करके वो एक्जैम्पल क्या है कोई और उन बुनते गई और फिर उसको क्या करी अन्रावल कर दी मतलब उसको फिर खोल दी तो उस तरह हम चाहते हैं नेवर तो हम सही इल्मासिल करना है और उसके साथ आमल करना है तो आज हम यह चीज़ें सीके जजाक ल्ला खेरन कसीरा सुभान कल्ला माभी हम दिका नश चैदू लाइला इला इला तनस तक्फरु काना तुल्गें